एस बी आई छः सौ जाएगा या नहीं जाएगा ये तो मुझे नहीं पता, ये तो भाई ब्रोकर्स को ही पता होगा जो भाई छः सौ रुपये का टारगेट देते हैं। लेकिन जो मुझे पता है वो मैं आपके साथ साझा कर सकता हूँ अपने व्यूज़, और वो मैं आप फिर से साझा करने आ गया हूँ आपके साथ। उससे पहले जो न्यूज़ है, जिन न्यूज़ के बेस पे मैंने बताया था कि छः सौ रुपये जा सकता है, शुरू में जो थंबनेल में मैंने लिखा था, तो उन न्यूज़ को डिस्कस कर लेता हूँ। तो पहली तो जो न्यूज़ है यमुना इंटरनेशनल एयरपोर्ट, जो कि भाई जेवर एयरपोर्ट है, जो कि भाई इंडिया का सबसे बड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनने वाला है, उसके लिए भाई एस बी आई फाइनेंस करेगा 3725 करोड़। और ये बिल्कुल अभी की न्यूज़ है, सोलह बज के इक्यावन मिनट की, चार जून की, देख सकते हैं आज की न्यूज़ है। और उसके अलावा अगर आप देखेंगे एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग आपके लिए लर्निंग लेके आया हूँ, एक चार्ट लेके आया हूँ पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस का। और आपने देखा होगा पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस पिछले पाँच दिनों में कितना चढ़ गया, 86.50% के return दे दिए, 86.50 पाँच दिन में। मतलब पाँच दिन में आपके एक लाख रुपए को कर दिया एक लाख छियासी हज़ार रुपये। तो आप देख सकते हैं क्या ऐसे return संभव है पाँच दिनों में? ऐसा क्या हो गया भाई, इसके फंडामेंटल में क्या चेंज आ गया कि भाई पाँच दिनों में ये इतना भाग गया। आपने पिक्चर देखी होगी हर्षद मेहता वाली, तो मुझे तो भाई इसमें कुछ ना कुछ गेम दिखता है, कुछ ना कुछ गेम अंदर चल रहा है, अब वो पता नहीं क्या है, कुछ भी हो सकता है। और एक और इंटरेस्टिंग चीज़ दिखाऊंगा इसके चार्ट में, अगर आप पाँच साल का चार्ट लगाएंगे इसका तो आप देखेंगे कितना भयंकर डाउन ट्रेंड में चल रहा है स्टॉक। स्टॉक 2018 में चलता था 1200 के आसपास और भाई भयंकर डाउन ट्रेंड में चल रहा था, और अभी ये भाई एकदम से सूटअप करा दिया। तो आप देख सकते हैं पिछले पाँच साल में return देखेंगे तो वो भाई हैं 9.63% के return पिछले पाँच साल में। और अभी आप देखोगे तो कैसे सूटअप कराया गया, पाँच दिनों में भाई कितना पहुंच गया, 85% से ऊपर। तो ये इस तरीके से भाई आपको फंसना नहीं है। मान लो अभी यहीं से लोअर सर्किट लग गया तो आप बच नहीं पाएंगे फिर, तो ऐसे शेयरों से दूर रहें। आ, हमें भाई पाँच दिनों में अपनी कैपिटल को दुगना नहीं करना है, हमें आराम से करना है, चाहे साल भर लगे चाहे दो साल लगे, ऐसे शेयरों से दूर रहना है। और ऐसे शेयरों से दूर रहेंगे तो भाई आपकी कैपिटल बची रहेगी, वरना किसी दिन वाइप आउट हो जाएगी, तब आप कहेंगे share market एक जुआ है, ये तो गैम्बल है। और आ, चलो अब आगे चलते हैं, एस बी आई की एक और न्यूज़ देख लेते हैं कि कोई किसने टारगेट दिया था। तो भाई ये हैं global investment advisory firm Morgan Stanley, और इन्होंने भाई 525 से 600 रुपये बढ़ा कर दिया था टारगेट। और इन्होंने कहा था भाई अगर और ज़्यादा अच्छा हो जाता है सिनेरियो तो भाई टारगेट 765 भी हो सकता है आने वाले टाइम में। तो भाई ये इनका व्यू है, लेकिन भाई हम अपना व्यू बताएंगे, चार्ट पे लेके चलते हैं। और एक न्यूज़ और है, वो इसके चार्ट पे देखने के बाद बात करेंगे। अब मैं एक चीज़ पहले आपको बताना चाहूँगा, कोई भी स्टॉक सीधा नहीं भागता है, ये ऐसा सीधा सीधा नहीं भागा, यहाँ से गया ऊपर, फिर नीचे आया, फिर ऊपर चला गया। जब इसके रिजल्ट आए थे यहाँ पर तो फिर ऊपर गया, फिर कुछ दिन कंसोलिडेट किया, फिर नीचे आया। अब ये फिर ऊपर गया है, हो सकता है थोड़ा और ऊपर जाए, आर एस I overbought के आसपास हो रखी है तो फिर नीचे आएगा, उसके बाद ऊपर जाएगा। कोई भी स्टॉक ऐसे सीधा सीधा ऊपर नहीं जाता है, तो ऐसे ही चलते हैं साइन वेव्स की तरह भाई स्टॉक्स जाते हैं ऊपर, ऐसे नहीं जाते हैं कि आप सोचो कि बिल्कुल ऊपर ही चलता चला जाएगा फिर बाद नीचे आएगा ही नहीं। तो हम भाई उसी नीचे आने का इंतजार करते हैं और वहीं पर हम खरीदते हैं। अगर ऊपर खरीद लें, मान लो खरीदने को तो हम ऊपर खरीद सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ऊपर खरीदने पर क्या होता है भाई, return हमें अच्छे नहीं मिलेंगे और return हमें चाहिए अच्छे। मान लो अभी हमने जब ये शेयर SBI का यहाँ पे जब इसके रिजल्ट आए थे क्वार्टर वाले, तो और यहाँ भाग के चला गया था 400 से ऊपर एकदम से भाग गया, यहाँ खरीद लिया होता तो अभी हमें return कितने होते, अभी चार सौ चौंतीस तीस के आसपास चल रहा है, बहुत कम return होते। और बाद में ये नीचे आ गया था तीन सौ तीस तीन सौ पचास के आसपास, वहाँ हमने खरीदा होता और अभी ये चार सौ तीस के आसपास चल रहा है, तो हमारे return कितने अच्छे होते। तो आप देख सकते हैं, कंपेयर करके खुद देख सकते हैं, return हम आपके उससे अच्छे मिलेंगे आपको। तो इसीलिए मैं वेट एंड वॉच कर रहा हूँ। अभी बावन बी खाई के आसपास चल रहा है, मैं देख रहा हूँ कि भाई हो सकता है कि कोई भाई आ, कोई निगेटिव न्यूज आए या कुछ भी ऐसा हो जिससे कि भाई थोड़ा सा स्टॉक नीचे आए और फिर हम इसका बाइंग लेवल डिस्कस करेंगे। और आ, उसके बाद भाई हो सकता है साल भर बाद चला भी जाए 600, ऐसा कोई मैं ये नहीं कह रहा हूँ। मुझे पीएसयू बैंक में मैंने बता रखा है, मुझे एक ही स्टॉक पसंद है वो SBI, लेकिन भाई मैं इतने महंगे प्राइस पे नहीं खरीद सकता। और इसमें मतलब सिक्योरिटी नहीं है भाई, मान लो अगर नहीं गया तो यहाँ से नीचे चला गया, मान लो जैसे यहाँ पर गया था ऊपर, रिजल्ट आए थे बहुत अच्छे, सूट सूटअप किया, वो नीचे आ गया, तो आपको फिर वेट करना पड़ेगा कितने दिन आपका पैसा फंसा रहा। इसी तरीके से मान लो अगर फिर उसके बाद ऊपर भागा है ना, तो मान लो अब यहाँ से भाई ये नीचे चला गया और फिर अगले बार क्वार्टर के रिजल्ट आए तब अच्छे आए तभी फिर भागे, तो ऐसा हो सकता है उसके बाद 600 भी चला जाए, तो, तो पैसा फंसा रहेगा, वो हम चाहते नहीं हैं। हम चाहते हैं भाई अपना पैसा उस समय लगाया जाए जब हमें आराम से return मिल जाए और अच्छे return मिलें, और ये स्ट्रेटजी रहती है मेरी हमेशा से। और भाई और लोगों की अलग हो सकती है स्ट्रेटजी, कुछ लोग भाई चेस करते हैं स्टॉक को, मोमेंटम चेस करते हैं भाई उनकी, उन यूट्यूबर्स की और या भाई लोगों की जो भी होते हैं भाई बताने वाले, उनकी स्ट्रेटजी अलग हो सकती है, मेरी स्ट्रेटजी अलग है। और अब वो न्यूज़ देख लेते हैं एक और जो क्या थी, तो वो न्यूज़ थी SBI भाई विजय माल्या की प्रॉपर्टी थी पाँच हज़ार छः सौ चालीस करोड़ को, उसकी भाई नीलामी कर रही है और सेल कर रही है, ये देख सकते हैं, पढ़ लेना। इसके अलावा जो आरबीआई की मॉनेटरी पॉलिसी आई वो भी बैंकों के लिए काफ़ी अच्छी है, तो ये सारी पॉजिटिव न्यूज़ है इसमें। तो मैंने अपना व्यू क्लियर कर दिया है, बाकी भाई आपका क्या व्यू है वो आपका हो सकता है, आ, बहुत सारे एक्सपर्ट के अलग अलग व्यू हो सकते हैं। मेरा जो व्यू है मैंने बता दिया, आपके साथ शेयर कर दिया, बाकी आपको जो करना है आप कर सकते हैं, आप स्वतंत्र हैं। मेरा काम एडवाइस देना नहीं है, मेरा काम है आपके साथ व्यू शेयर करना। आप अपना व्यू बना सकते हैं किसी भी शेयर के लिए, किसी भी स्टॉक के लिए। और बाकी भाई वीडियो को लाइक कर देना, दोस्तों दोस्तों के साथ शेयर कर देना, चैनल को subscribe कर देना। जय हिंद दोस्तों।